तो Forex trading होता क्या है? सबसे पहले देखो, Forex trading उसको बोला जाता है जिसमें करेंसीज के बीच में हम क्या करते हैं, ट्रेडिंग्स करते हैं। दो डिफरेंट करेंसीज जैसे यूएसडी आईएनआर, यूएसडी जीबीपी। इसी तरह से जब हम डिफरेंट डिफरेंट करेंसी पेयर्स को आपस में ट्रेड करते हैं तो उसको सिंपल हम क्या बोलते हैं, Forex trading. अब Forex trading कैसे कर सकते हैं और India में ये लीगल है या नहीं है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखो, India में ये लीगल है, ये चीज मैं आपको बता दूं कि लीगल है, पर लीगल कैसे है अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। लीगल है का मतलब है कि आप trading कर सकते हैं, फिर भी आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा लोग यही बोलते हैं कि India में Forex trading लीगल नहीं है। इसका मतलब है उन्होंने डीपली इस चीज को स्टडी नहीं किया है। India में Forex trading वही वैलिड है जिसमें इंडियन रुपीस का पेयर करेंसी में पार्टिसिपेशन हो। कैसे? जैसे यूएसडी के साथ आईएनआर वो चल सकता है, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड्स जो होते हैं उनके साथ जीबीपी जिसको बोलते हैं उनके साथ आईएनआर चलेगा तो भी वैलिड है, यूरो के साथ आईएनआर चलेगा वो भी वैलिड है, जापानीज करेंसी के साथ चलेगा वो भी वैलिड है। बट अगर दो डिफरेंट नेशंस की जिसमें India इन्वॉल्व नहीं है वो करेंसी पेयर्स अगर आप Forex trading में करते हैं तो वो 101% इलीगल है। एग्जाम्पल के लिए जैसे जो सबसे ज्यादा पॉपुलर फॉरेक्स पेयर है वो है यूरो एंड यूएसडी। अगर ये दोनों में आप India के होने के बाद भी trading कर रहे हैं तो वो इलीगल माना जाएगा। तो अब सोचने वाली बात यह है कि जब India में Forex trading वैलिड है तो भी लोग ये क्यों बोलते हैं कि आप Forex trading करने के लिए आपको India छोड़ना पड़ेगा। रीजन ये है कि जो आईएनआर के साथ पेयर्स हैं उनका पॉपुलैरिटी कम है, उनमें लिक्विडिटी तो इशू नहीं है, बट क्या है, फ्लक्चुएशंस और मार्केट का जो टाइम है वो कम है। India में मार्केट फॉरेक्स का सिर्फ और सिर्फ 5 बजे शाम तक ही चलता है, जबकि अगर आप फॉरेक्स को एक्चुअल में देखेंगे जो यूएसडी यूरो चलता है, यूएसडी जीबीपी चलता है, ये थ्रू आउट 24 आवर्स चलते हैं। इसका मतलब क्या है कि आपके पास कोई टाइम का लिमिट नहीं है। सबसे बड़ा बेनिफिट यहां पे यही है। और दूसरा, अगर आप खाली यूएसडी और यूरो में लगभग 5 ट्रिलियंस का वॉल्यूम होता है एक दिन में, 5 ट्रिलियंस, जितना India का पूरे का पूरा रिजर्व है, इकोनॉमी है, हम बोलते हैं ना टॉप 4 में आगे, टॉप 5 में आगे, तो वो पूरे का पूरा जितना रिजर्व है उतना एक दिन में Forex trading में यूएसडी और यूरो में आ जाता है। अब इसलिए आपको समझ आएगा कि लोग क्यों फॉरेक्स को ज्यादा प्रेफर करते हैं। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है, तो India में ये पेयर्स क्यों लीगल नहीं है, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि इंडियन को भी तो अलाउ करना चाहिए था कि वो भी यूएसडी यूरो में पेयर्स में करेंसीज में करें, फिर यूएसडी और जीबीपी में करें, यूएसडी और जापानीज करेंसीज में करें, तो क्यों नहीं कर रहे हैं? तो यहां पे जो मानना है गवर्नमेंट का कि India से बाहर पैसा जाएगा, ऑफकोर्स जाएगा, क्योंकि ना आपका आईएनआर में होल्ड है ना आपका पेयर में होल्ड है, तो दोनों कंट्रीज बाहर की हैं, पैसा बाहर जाएगा तो उसमें फॉरेक्स काउंट हो जाएगा, इसलिए एक ये बड़ा लॉजिक दिया है। दूसरा, इसकी मॉनिटरिंग, जो ट्रेडिंग्स होती हैं फॉरेक्स के अंदर, इनका India में सिस्टमेटिकली रेगुलेटरी अथॉरिटी नहीं है। जिस तरह से एनएससी है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जिस तरह से बीएसई है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ये क्या है, ये रेगुलेटरी अथॉरिटी देती है सेबी को। मतलब हमें कोई भी दिक्कत होगी तो हम सेबी को रिपोर्ट कर सकते हैं, जो पूरे का पूरा चाल चलन देख रही है किसका, स्टॉक्स का, मार्केट्स का, किसी कंपनी का, किसी स्कैमर का, किसी फ्रॉड का, तो वो क्या कर रहे हैं, सारी चीजें मॉनिटर कर सकते हैं। तो ये भी एक बड़ा रीजन माना जाता है। तो अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि forex trading करना चाहिए या नहीं। देखो सिंपल है, अगर आप India में हैं, 101% पहले भी मैंने बोला इलीगल है, अभी भी इलीगल ही रहेगा, और जब तक इसका सिस्टमेटिकली अनाउंसमेंट्स या रेगुलेटरी अथॉरिटी से परमिशंस नहीं आती हैं तब तक ये इलीगल ही रहेगा। तो ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। बहुत सारी ऐप्स हैं जो इलीगली इसको कर रही हैं, कभी भी अगर आप पकड़े जाओगे तो इसमें आपको फाइन भी हो सकता है और इंप्रिजनमेंट के लिए भी या सजा के लिए भी आपको जाना पड़ सकता है जेल के अंदर। पहली चीज। दूसरी चीज, अगर आप करना ही चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा, आपको India छोड़ना पड़ेगा। India छोड़ने के लिए आपको दुबई जाना पड़ेगा या आउटसाइड जाना पड़ेगा। वहां पे फिर आप जब कुछ वहां की रेगुलेटरी अथॉरिटीज के साथ लीगल चीजें करेंगे, वहां की नेशनैलिटी या फिर आईडी जब आपको मिलेंगी, बैंक अकाउंट्स होंगे, वहां से जब क्रेडिट कैश forex trading के लिए अकाउंट्स में जाएगा, इन होगा, आउट होगा, और वहीं की आपकी आईडी के हिसाब से होगा, तो ही वो वैलिड माना जाएगा। India में क्या है, बहुत सारी ऐप जिस तरह से मैं बता रहा हूं, वो लिंक आप करेंगे उसी यूपीआई से, उसी बैंक अकाउंट से, उसी पैन कार्ड से, उसी आधार कार्ड से, तो आप ऑटोमेटिकली समझेंगे कि ये ऐप हमें अलॉक कर रही है, बट नहीं, अल्टीमेटली आपके डॉक्यूमेंट्स तो सारे India के ही हैं, तो फिर आप India में करें या बाहर करें, तो जब तक आपके पास डॉक्यूमेंट्स ही India के हैं तो आप 101% इलीगल ही चीजें कर रहे हैं। तो अब एक बात जो मैं आपको बता रहा था कि India में बैठ के भी आप forex trading कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं पेयर्स में जिनमें इंडियन रुपीस इंक्लूडेड है। तो आप कैसे कर सकते हैं, कौन से प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं, कोई भी पेड रिकमेंडेशन नहीं है, बट मेरी साइड से जो अच्छे प्लेटफॉर्म हैं उनमें ज़ेरोधा हमेशा है अभी के लिए। आने वाले दिनों में कैसा होगा वो आने वाले दिनों में पता चलेगा।
अपस्टॉक्स अच्छा प्लेटफॉर्म है, वहां पे भी आप कर सकते हैं। इसके बाद अभी हाल ही में ग्रो अच्छा एक्टिवेट हुआ है, मुझे नहीं पता कितना अच्छा सपोर्ट है, क्योंकि अल्टीमेटली मैं चीज़ों को रेक्टिफाई सपोर्ट के बेसिस पे करता हूं। तो सबसे अच्छा मुझे ज़ेरोधा का प्लेटफॉर्म लगता है जहां पे क्विकली आपको सपोर्ट मिल जाती है, क्योंकि मनी मैटर्स हैं, बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हैं। तो अगर आपको अच्छी सपोर्ट ना मिले तो आप हमेशा वरीड रहेंगे अपने पैसे को लेके। तो मेरी साइड से तीन चार प्लेटफॉर्म हैं जो ऑफिशियली अच्छे हैं forex trading के लिए, बट उन्हीं पेयर्स को अलाउ करेंगे जिनमें आईएनआर है। इलीगल बहुत सारी ऐप्स आपको दिखेंगी, एक भी ऐप मैं लीगली या इलीगली ये नहीं मानूंगा कि वो एक्सेप्टेड है इंडियन लॉ के हिसाब से, या मैं उनको रेकमेंड करने वाला हूं, क्योंकि ना मैं खुद ऐसा करता हूं ना ही मैं आप लोगों को रेकमेंड करता हूं। तो I am sure चीजें क्लियर हैं। Forex trading बहुत सिंपल मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है और ये भी बताया है इंडिया में लीगल है या नहीं है। तो अगर स्टिल आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट जरूर करिएगा। कोई सजेशन है, कोई आपके पास एक्सपीरियंस है इससे रिलेटेड, तो वो भी आप कमेंट में कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे अगली वीडियो में आपके एक्सपीरियंस को कवर करें और इन मीन टाइम आप इंजॉय करेगा अपनी लाइफ को। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you.